हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किसी भी देश के भविष्य के लिए उस देश का एजुकेशन सिस्टम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जो देश अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट या एजुकेशन में जितना खर्च करता है उस देश का भविष्य उतना ही सुनहरा होता है। मसलन अगर हम चाइना का एग्जाम्पल लें तो चाइना आज इतना स्ट्रांग इसीलिए है क्योंकि वो अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब पैसे इन्वेस्ट करता है और उसे बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से मॉनिटर भी करता है। इसी बीच जैसा कि हम सभी को पता है कि 4 जून को NEET के रिजल्ट डिक्लेयर किए जाते हैं और जैसे ही ये रिजल्ट डिक्लेयर होता है वैसे ही बढ़ चढ़कर ये दावा होना शुरू हो जाता है कि एग्जाम के पहले ही NEET के question paper को बेच दिया गया था। और इसी एपिसोड में आगे बढ़ते हुए Bihar के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है उनका दावा है कि Bihar में जो question paper leak हुए हैं NEET के, इसमें एक बहुत ही बड़ा रोल है Tejashwi Yadav का। अब यहाँ पे एक बात मैं बहुत ही स्पष्ट और साफ कर दूं कि ये सारे दावे हैं और अभी तक कहीं से भी कोई फुल फ्लेज इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है। 5 मई को NEET के एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है और जिस दिन से इस एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है उसी दिन से ये क्लेम होना शुरू हो जाता है कि इस एग्जाम के question paper को लीक किया गया था। यानी कि एग्जाम से कुछ घंटे पहले या कुछ दिनों पहले ही उन सारे कैंडिडेट्स को question paper मिल गए थे जिन्होंने पैसे दिए थे। इसी बीच Bihar का नाम सबसे ऊपर आ रहा था, जहां पे ये बढ़ चढ़कर क्लेम किया जा रहा था कि Bihar में भी बहुत सारे जो एग्जाम सेंटर्स थे उसके साथ कॉम्प्रोमाइज किया गया था। एग्जैक्टली अगर बात किया जाए तो Bihar के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है विजय सिन्हा जी, उनका ये दावा है कि जो former deputy chief minister of Bihar रह चुके हैं Tejashwi Yadav, इनका इस neet question paper scam में बहुत ही बड़ा रोल है और कुछ ऐसे लोग भी पकड़े गए हैं जिनके कुछ काफी अच्छे क्लोज संबंध हैं Tejashwi Yadav के साथ। एक बात मैं यहाँ पे बहुत ही स्पष्ट कर दूं कि किसका रोल है किसका रोल नहीं है, ये तो खैर मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, लेकिन अगर आप इसी चीज को एक बहुत ही कॉमन सिविलियन या एक गार्जियन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एक बच्चे के ऊपर बहुत प्रेशर होता है, गार्जियन के ऊपर बहुत प्रेशर होता है और जब आप इतने टफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं तो उसके लिए खूब सारे पैसे भी चाहिए होते हैं। तो एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए इतने सारे पैसे खर्च करना ऑलमोस्ट एक इम्पॉसिबल टास्क होता है, जहां पे उनके पास जो इनकम है वो लिमिटेड होते हैं और जो खर्च है वो अनलिमिटेड हो जाते हैं। यहां से एक चीज हमें और भी समझ में आता है कि हमारे बीच बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने आप को किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ जोड़ के देखते हैं और अगर उस पॉलिटिकल पार्टी या उस पॉलिटिकल पार्टी के लीडर से अगर कोई सवाल पूछता है तो हम ये मान बैठते हैं कि जो सवाल पूछने वाला व्यक्ति है वो एंटी नेशनल है या ऑपोजिशन पार्टी से बिलोंग करता है। नॉर्मली क्या है कि भारत में पुलिस डिपार्टमेंट को लेकर काफी नाराजगी होती है, लेकिन इस पूरे NEET के question paper के इन्वेस्टिगेशन में जिस तरीके से bihar police का रोल रहा है ये सच में काफी अच्छा रहा है और ऐसा लगता है पढ़ के कि ये किसी प्रेशर में काम नहीं कर रहे हैं। इसी बीच एसआईटी के द्वारा अब तक जो इन्फॉर्मेशन रिलीज किया गया है या सोर्सेज के द्वारा जो इन्फॉर्मेशन मीडिया में पब्लिश हुआ है उसके हिसाब से national highway authority of India के जो गेस्ट हाउस है उसका इस्तेमाल किया गया है। तो कोई भी कॉमन सिविलियन ये समझ सकता है कि ये किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी के संरक्षण के बिना नहीं हो सकता है जब तक कि इसमें मल्टीपल पॉलिटिकल पार्टी का संरक्षण ना हो।
National highway authority of India एक कंप्लीट तरीके से एक सेंट्रल बॉडी है और अगर आप उसका किसी भी तरीके से रिसोर्सेज को यूज करते हैं तो कहीं ना कहीं जो उस एरिया के हेड होते हैं उनका परमिशन के बिना आप उस रिसोर्स को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। कुछ नाम सामने आए हैं, इस नाम के बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि ये सारे नाम जो पब्लिक डोमेन में आए हैं इनके काफी क्लोज संबंध हैं तेजस्वी यादव के साथ। एक बात ध्यान रखिएगा कि Bihar में दो मेजर पॉलिटिकल पार्टी है, एक है आरजेडी और दूसरा है जदयू। कुछ दिनों पहले तक ये दोनों अलायंस में थे और दोनों सरकार का हिस्सा थे। तो कहने का मतलब है कि कभी ये पॉलिटिकल पार्टी अपने पल्ले को चेंज करके कभी उधर चले जाते हैं, कभी उधर से फिर इधर आ जाते हैं, और जब ये ऑपोजिशन में होते हैं तो बढ़ चढ़कर एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाते हैं, लेकिन जब वो दोबारा सत्ता में आ जाते हैं तो वो सारे बातों को भूल जाते हैं। और यहाँ पे जो सबसे बड़ा जो हर्जाना होता है वो भरना होता है एक कॉमन सिविलियन को, एक मिडिल क्लास फैमिली को। साथ में अगर बात किया जाए भारत के एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी का, तो इनके जिस तरीके से स्टेटमेंट्स आ रहे थे ये काफी अपने आप में शॉकिंग था। कहने का मतलब है कि जब नीट के रिजल्ट डिक्लेयर होते हैं 4 जून को, उसके बाद से ही बढ़ चढ़कर ये क्लेम होना शुरू हो जाता है कि इस एग्जाम में कहीं ना कहीं हेरफेर बहुत बड़े पैमाने पे हुआ है। लेकिन बहुत दिनों तक धर्मेंद्र प्रधान ये मानने को तैयार नहीं थे कि नीट के एग्जाम में धांधली किया गया है और कहीं ना कहीं सरकार को बहुत ही सख्त कदम उठाने चाहिए। लेकिन क्योंकि अब एविडेंसेस इतना ज्यादा आ गए हैं, इसलिए अब सरकार के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है सिवाय इसके कि उनको मानना है कि कहीं ना कहीं इस एग्जाम में धांधली हुआ है और इसके पीछे सिर्फ एनटीए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बल्कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और खास करके एजुकेशन मिनिस्ट्री का बहुत ही बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है। जैसा कि मैंने बताया कि इस पूरे एपिसोड में अगर किसी एक डिपार्टमेंट का सबसे एक्टिव पार्टिसिपेशन या जो सबसे अपने बेहतरीन तरीके से काम किए हैं वो है Bihar police. जिस दिन एग्जाम हुआ था यानी कि 5 मई को, उस दिन से ही Bihar police काफी एक्टिव थे और उसी दिन से इनके पास बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन आने शुरू हो गए थे जिसको देखने के बाद कोई भी ये कह सकता था कि एग्जैक्टली इस एग्जाम में धांधली हुआ है। लेकिन उसके बावजूद जो हमारे धर्मेंद्र प्रधान जी है वो मानने को तैयार नहीं थे कि इस पूरे एग्जाम में कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो धांधली हुआ है। क्योंकि राहुल गांधी ऑपोजिशन पार्टी को बिलोंग करते हैं इसलिए इनको एक बहुत ही अच्छा मौका मिल गया है जहां पे ये बढ़ चढ़कर क्लेम करेंगे। अगर बात किया जाए कांग्रेस रूल्ड स्टेट्स का, तो शायद ही कोई ऐसा स्टेट होगा कांग्रेस पार्टी जिसको रूल कर चुकी है वहां पे question paper leak नहीं हुए होंगे। कहने का मतलब है कि ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स में question paper leak होते हैं और जो उस स्टेट के जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास फैमिली होते हैं उन्हें सबसे अधिक सफरिंग होता है। तो भले आज Rahul Gandhi NEET question paper या इस सारे एपिसोड में कुछ इस तरीके से दिखा रहे हैं कि जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो फेल्ड है, लेकिन अगर कोई इनसे सवाल पूछेगा कि जब इनकी सरकार अलग-अलग स्टेट्स में थे तो वहां पे question paper leak क्यों हुआ था और वहां पे जो रोजगार है उसकी क्या स्थिति है। नॉर्मली कहीं पे भी अगर एग्जाम होता है तो बहुत सारे चीजों का ध्यान रखा जाता है कि वो एग्जामिनेशन सेंटर शहर से कितना दूर है, या तो अगर कोई वहां पे पहुंचना चाहे तो कितना वक्त उसे लगेगा पहुंचने में, उस एग्जामिनेशन सेंटर में फर्स्ट एड है या नहीं है, या बेंच डेस्क का क्या एग्जैक्टली स्थिति है। तो कहने का मतलब है कि बहुत सारे पैरामीटर्स को देखने के बाद किसी भी स्कूल या कॉलेज को एग्जाम कंडक्ट करवाने की अथॉरिटी दी जाती है। वहीं पे अगर बात किया जाए जिस तरीके से एनटीए ने अपने एग्जामिनेशन सेंटर को एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए अथॉरिटी दिया था, ये कंप्लीट तरीके से सारे के सारे जो नॉर्मल नॉर्म्स होते हैं उन सभी नॉर्म्स को क्रॉस किया गया था। यानी कि बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर्स में जो स्ट्रांग रूम होता है जहां पे क्वेश्चंस रखे जाते हैं वहां पे कोई गार्डिंग नहीं था, सीसीटीवी कैमरा अवेलेबल नहीं था। तो कहने का मतलब है कि उन सारे सेंटर्स को अलॉट किया गया था एनटीए के द्वारा जहां पे किसी भी कंडीशन में एग्जाम्स को नहीं किए जा सकते थे। और ये सारे बात कब मालूम पड़ता है? 16 जून के आसपास, जब मीडिया में बढ़ चढ़कर ये पब्लिश होना शुरू हो गया कि इस एग्जाम में धांधली किया गया था। तो कहने का मतलब है कि एनटीए सिर्फ अपने मन से एग्जामिनेशन सेंटर को अलॉट नहीं कर सकता है, और अगर ऐसा वो अलॉट किया तो एग्जैक्टली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और खास करके जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन थे ये कहां सो रहे थे। अगर आप इसी आर्टिकल को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि एग्जामिनेशन सेंटर में कौन से स्टाफ के एग्जामिनेशन में ड्यूटी लगता है, ये सारे चीज बहुत पहले ही डिसाइड हो जाते हैं। लेकिन ऑलमोस्ट 83 सेंटर्स में जिस स्टाफ को अलॉट किया गया था वो स्टाफ वहां पे थे ही नहीं। तो इन सब चीजों को पढ़ने के बाद डेफिनेटली कोई भी ये कह सकता है कि इस एग्जाम में तो घोटाला हुआ है, और जितना रिस्पॉन्सिबल एनटीए है उससे कहीं ज्यादा रिस्पॉन्सिबल हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, और कहीं ना कहीं हमारे जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है उनको इन सब चीजों के ऊपर बात करनी चाहिए और उनको एड्रेस करना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.